तो यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं अब यौगिक क्या होता है या यौगिक किसको कहते हैं, साथ ही साथ यौगिक के प्रॉपर्टीज क्या होते हैं, इसके अलावा यौगिक के बारे में तत्व और यौगिक में क्या अंतर होता है, इन सारी बातों के बारे में हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो देखो, हमने पढ़ा है कि तत्व क्या होता है ना, एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिला हुआ एक शुद्ध पदार्थ होता है। बट यौगिक के केस में क्या होता है ना, यौगिक सिर्फ एक ही परमाणुओं से नहीं बना होता है, एक ही पदार्थों से नहीं बना होता है, दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलकर के बना होता है। जैसे अगर हम बात करें, जैसे हम बात करें, है ना, हमने कहा कि दो पदार्थों से, दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलकर बनेगा, दो या दो से अधिक पदार्थ से मिलकर के क्या बनेगा, तत्व बनेगा, ठीक है। बट यहाँ पर अगर मिश्रण के बारे में देखें तो ये भी तो दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलकर के बनता है, इसलिए यौगिक का ये कंप्लीट डिफिनीशन नहीं होगा। देखो, यौगिक तब बनता है, दो बात याद रखना, यौगिक तब बनता है जब दो या दो से अधिक पदार्थ मिलेगा और एक निश्चित अनुपात में मिलेगा। साथ ही साथ यौगिक के बनने में ऊष्मा परिवर्तन होगा, है ना, यौगिक के बनने में क्या होगा, ऊष्मा परिवर्तन होगा या ऊष्मा लिया जाएगा या ऊष्मा दिया जाएगा, ठीक है। तो ये यौगिक के बनने में होता है। तो हम डिफिनीशन क्या बना सकते हैं, यौगिक वह शुद्ध पदार्थ है जो दो या दो से अधिक पदार्थों को एक निश्चित अनुपात में मिलाने से बनता है। हमने क्या कहा, यौगिक वह शुद्ध पदार्थ है जो दो या दो से अधिक पदार्थों को एक निश्चित अनुपात में मिलाने से बनता है, इसको हम लोग यौगिक कहते हैं। ये तो यौगिक के बारे में बातें हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर जितने भी कंपाउंड होते हैं ना, जैसे इसका मतलब भी समझ लेते हैं ना, जैसे हम बना रहे जल, तो जल बनाएँगे तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिलाएँगे तो ये हमारा जल बन जाता है। बट यहाँ पर हाइड्रोजन ऑक्सीजन को तो मिलाना है, बट किस अनुपात में, एक अनुपात आठ में इसको मिलाएँगे तब जाके जल बनेगा। कहने का मतलब है अगर सपोज अपने को 9 लीटर जल चाहिए, कितना, 9 लीटर जल चाहिए, तो 9 लीटर जल लेने के लिए हमको 1 लीटर यहाँ पर चाहिए हाइड्रोजन और 8 लीटर चाहिए यहाँ पर हमको ऑक्सीजन। 8 लीटर ऑक्सीजन के साथ 1 लीटर हाइड्रोजन मिलेगा तभी जाकर के यहाँ पर हमारे पास 9 लीटर जल यहाँ पर बनने वाला है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि ज-, अ, यहाँ पर यौगिक को बनने के लिए एक निश्चित अनुपात में दो या दो से अधिक पदार्थों को मिलाना पड़ता है। जैसे एक दूसरा भी उदाहरण ले सकते हैं जी, कार्बन डाइऑक्साइड CO2 होता है इसका सूत्र। यहाँ पर कार्बन और ऑक्सीजन का अनुपात क्या होता है, तीन अनुपात आठ, मतलब तीन भाग कार्बन और आठ भाग ऑक्सीजन। अगर सपोज हमारे पास 11 लीटर गैस है कार्बन डाइऑक्साइड का, तो इसमें 3 लीटर कार्बन होगा और 8 लीटर क्या होगा, 8 लीटर यहाँ पर ऑक्सीजन होगा, तब जाके 11 लीटर यहाँ पर हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड बनने वाला है।
इसके अलावा अगर हम बात करें तो किसी भी यौगिक का एक निश्चित रासायनिक सूत्र होता है। किसी भी यौगिक का एक निश्चित रासायनिक सूत्र होता है। जैसे अगर हम देखें जल जल तो जल का सूत्र क्या होता है? H2O और इस सूत्र से हमको क्या समझ में आता है? इस सूत्र से समझ में आता है कि जल के एक अणु, ये H2 है ना, ये जल का एक अणु है, ठीक है? और एक अणु में यहाँ पर हाइड्रोजन का दो परमाणु, ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे हाइड्रोजन का दो परमाणु है और ऑक्सीजन का एक परमाणु है, ठीक है, ऑक्सीजन का एक परमाणु। जल के एक अणु में हाइड्रोजन का दो परमाणु और हाइड्रोजन का दो और ऑक्सीजन का एक परमाणु। इसी तरह से अगर हम बात करें कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर में, तो कार्बन डाइऑक्साइड के एक अणु में यहाँ पर कार्बन का एक परमाणु, ठीक है, देन यहाँ पर बात करेंगे ऑक्सीजन का दो परमाणु। इसी तरह से और भी बात कर सकते हैं। अमोनिया देख लो, NH3 सूत्र होता है, ये भी एक यौगिक है। अमोनिया के एक अणु में नाइट्रोजन का एक परमाणु, नाइट्रोजन का एक परमाणु यहाँ पर होगा, देन हाइड्रोजन का तीन परमाणु होगा, हाइड्रोजन का तीन परमाणु होगा। ये हो गया क्लियर। तो ये यौगिक होता है, तुमको यौगिक को एक निश्चित सूत्र द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। साथ ही साथ एक बात और याद रखना, यौगिक का द्रव्यमानांक और क्वथनांक जो है वो निश्चित होता है। अब द्रव्यमानांक और क्वथनांक होता है क्या, ये समझो। सबसे पहले क्वथनांक मतलब कितने डिग्री सेल्सियस पर उबलता है, और द्रव्यमानांक का मतलब अगर सॉलिड स्टेट में है तो कितने डिग्री सेल्सियस पर वो द्रव के रूप में बदलता है। तो यौगिक के लिए जल की केस में बात करें ना, तो जल, जल के केस में इसका देखो फिक्स होता है कि ये 100 डिग्री सेल्सियस पर जल उबलने लगता है और 0 डिग्री सेल्सियस के बाहर जब जाएगा जल ऊपर आएगा तो ये उससे द्रव में बदलने लगता है। तो जल का द्रव्यमानांक और क्वथनांक निश्चित होता है। तो ये यौगिक के बारे में हमने कुछ महत्वपूर्ण बातें पढ़ी। दो या दो से अधिक पदार्थों को जब निश्चित अनुपात में मिलाया जाता है तो यौगिक का निर्माण होता है। यौगिक का द्रव्यमानांक और क्वथनांक दोनों निश्चित होता है। यौगिक का एक निश्चित सूत्र से हम, यौगिक को एक निश्चित सूत्र से हम लोग व्यक्त करते हैं और उस सूत्र से हमको पता चलता है कि उस यौगिक के एक अणु में किस किस तत्वों के परमाणु हैं और किस किस तत्वों के कितने कितने परमाणु हैं। क्लियर है बात? चलो जी आगे बढ़ते हैं।